Hey guys, hi, this is Kuldeep Bhandari, master teacher of mathematics at Vedantu, और मैं आज के इस सेशन में आप लोगों को बताने वाला हूं कैसे स्मार्टफोन आप लोगों की जिंदगी बर्बाद कर रहा है। तो आजकल आप लोगों को पता है हमारी जो जनरेशन है ना वो बहुत ज्यादा एडिक्टेड है टुवर्ड्स their smartphone. Smartphone में ही घुसे रहते हैं, मोबाइल में या फिर screen time बहुत ज्यादा देते हैं, लैपटॉप में या फिर टैबलेट अगर उन लोगों के पास है तो इन्हीं चीजों में घुसे रहते हैं, जितने भी ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। बट क्या आप लोगों को पता है कि इसका इफेक्ट सीधा सीधा आप लोगों के दिमाग पे पड़ता है और किस तरीके से पड़ता है वो मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो मेक श्योर यार इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चार से पांच मिनट का ये वीडियो है और इस वीडियो में आप लोगों को सारी वो बातें समझ में आ जाएंगी जो आप लोगों को नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो बारी बारी से पहले सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूं कि जो हमारी जनरेशन है, है ना, तो आप लोगों को पता है कि उनकी सुबह होती है तो फोन के साथ होती है, रात होती है तो फोन के साथ होती है, और इस तरीके से ये जो फोन है आप लोगों का जो दिमाग है इस तरीके से चूस रहा है और चूस चूस के उसने आपके दिमाग को खोखला कर दिया है और खोखला कर देता है तो फिर क्या होता है, दिमाग कुछ सही तरीके से काम ही नहीं कर पाता। तो चलिए बात करते हैं कुछ ऐसे पॉइंट्स की, कुछ ऐसी चीजों की जिसका सीधा इफेक्ट आपके दिमाग में पड़ रहा है इन स्मार्टफोन का यूज करके। तो सबसे पहला है इसका कॉग्निटिव इंपैक्ट ऑफ स्मार्टफोन। ज्यादा जब आप स्मार्टफोन को यूज करते हो ना तो आपकी जो थिंकिंग एबिलिटी है वो काफी ज्यादा वीक हो जाती है, आपकी रीडिंग स्किल काफी ज्यादा हद तक हर्ट होती है। आप कभी ना नोटिस करना, आप नोटिस करना कि आप मतलब आप आज से अगर पांच छह साल पहले खुद को देखते हो जब आप चीजों को स्मार्टफोन को यूज नहीं करते थे, और अगर आप आज स्मार्टफोन यूज कर रहे हो तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा उस टाइम पे आप कितने एक्टिव थे, कितने एक्टिवली आप चीजों का रिस्पॉन्ड करते थे। अभी आप चीजों का रिस्पॉन्ड करते हो लेकिन आपको यह पता होगा कौन सी मीम चल रही है, कौन सा ट्रेंडिंग सॉन्ग चल रहा है, लेकिन यह पता नहीं होगा कि जीके में क्या हो रहा है, मतलब जनरल नॉलेज की अगर मैं बात करूं। सो it shows कि आपका जो थिंकिंग एबिलिटी है, आपका जो रीडिंग स्किल्स है वो काफी हद तक आपका स्मार्टफोन क्या करता है, इंपैक्ट करता है, ठीक है, जिसकी वजह से आपका दिमाग सही तरीके से फोन दिमाग सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाता है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं फोन के इफेक्ट्स की बात करूं तो आपके सोशल इमोशनल स्किल्स को भी काफी हद तक इफेक्ट करता है। जैसे phone can change how we handle emotions and connect with others. Experts worry that spending too much time on phone might make it hard to manage emotions as well. और हमें पता नहीं चलता इन सब चीजों का, लेकिन हमें इमोशनली भी बहुत हद तक ये इफेक्ट करता है, ठीक है जी। उसके बाद अगर मैं बात करूं, phone use may lead disrupted sleep. Phone की वजह से आपकी नींद भी बहुत हद तक खराब हो जाती है। आप कभी नोटिस करना, देर रातों तक अगर हम कुछ देख रहे हैं इंस्टा, ये इतना ज्यादा एडिक्टेड होता है ना, इवन मतलब मैं भी कभी कभार ये देखता हूँ यार, अगर मैंने एक बार फोन उठा लिया ना हाथ में, बस देख रहा हूँ इंस्टाग्राम के रील्स स्क्रॉल कर रहे हैं, दूसरों की जिंदगियां देख रहे हैं, दूसरों का डांस देख रहे हैं, दूसरों की लाइफ में क्या चल रहा है वो देखने में हम व्यस्त है, लेकिन हम अपनी हेल्थ को किस तरीके से इफेक्ट कर रहे हैं वो नहीं देख पा रहे।
है ना। तो वो देखना, वो ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी नींद, चैन सब कुछ छीन लेता है ये फ़ोन, ठीक है जी। मेंटल लेजीनेस भी होने लग जाती है। सुबह जब मान लो आप कभी उठे, आपको वॉशरूम वगैरह जाना होता है, बहुत सारी चीज़ें करनी होती है, लेकिन अगर आपके हाथ में फ़ोन होगा ना, हाँ यार थोड़ी देर बाद करूँगा, अभी मज़ा आ रहा है मेरे को स्क्रॉल करने में, फील करना। और ये चिंता का विषय है, आप इसको देखना, कभी सोचना इस चीज़ के बारे में कि यार मैं क्या कर रहा हूँ अपनी लाइफ में, मेरे साथ क्या क्या चीज़ें हो रही है, है ना। सो मेक श्योर कि आप इन सभी चीजों को ध्यान में रखो और कुछ ऐसी टिप्स को फॉलो करो जिससे आप अपने दिमाग को बचा सकते हो। जैसे लिमिटेड यूज ऑफ फोन, आपको फोन का लिमिटेड यूज करना है, एक टाइमर सेट कर दो कि यार मेरे को इतने टाइम तक ही फोन यूज करना है, एक दिन में आधा घंटा, एक घंटा, जो भी है, जो भी है मतलब, है ना। तो और स्टडी सेशन के टाइम पे तो आजकल ऑनलाइन ही सारी चीजें चलती है, तो उसको बहुत इफेक्टिव तरीके से करना है कि नोटिफिकेशन सारी बंद कर दो, क्योंकि एक नोटिफिकेशन आ गया तो आप फिर उसी मैसेज में घुस जाते हो कि किसका मैसेज आया है, है ना। लिमिटेड टाइम स्क्रीन रखो, टाइम स्क्रीन को लिमिटेड रखो ताकि आपकी आईज प्रोटेक्टर रह सके, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें जो आप लोगों को ध्यान में रखनी है, मेक श्योर कि ये सारी बातें आप लोग ध्यान में रखना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी thank you so much, bye bye.